नवस्कार दोस्तो आपने रंग गुलाल जहां तक कीचड की होली खेली होगी? क्या आपने कभी सम्षान की राक्षे होली खेली है? अगर हाँ तो कमेंट में बताइए लेकिन जिसने नहीं खेली है उनको आज हम सम्षान की राक्षे अगोरियों की होली दिखाएंगे जी को देखने के लिए पूरे विश्व के लोग समलेत हो रहे हैं और दोस्तों पूरी दुनिया के लोग यहां पर इस होली को देखने तथा खेलने आते हैं दोस्ते इस होली को देखकर आप भी अपने आपको नहीं रोख पाएंगे तो दोस्तों इस होली का पूरा-पूरा नज कि नगरी कही जाती है यहां सणकें समसान की राक्षे पटी हुई है जिधन नजर जा रही है कोई चेहरे पर राख मल रहा है तो कोई चिता की भस्म से नहाया हुआ है कोई इंसानी खोपड़ी की माला गले में पहने हुए है तो कोई मुहें में जिन्दसाप दवाय रखकर न इंसान जो चिता की राख से दूर भागता है आज वो इसे प्रिसाद मानकर एक चुटकी राख के लिए घंटो इंतिजार कर रहा है भीड़ इतनी है कि पेर रखने तक की भी जगे नहीं है वहीं हम आपको बता रहे कि कासी में होली से चार-पात दिन पहले ही मसान होली शुर नहीं है रास्ते में जगे जगे अगोरी बाबा कर्तब दिखा रहे हैं कोई हाथ में नाग लेकर घूम रहा है तो कोई आग से खेल रहा है चिता की भस में हवा में इस तरह घुली है कि दूर दूर तक मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा हरिस चंदक घाट पर दिन कथा सुनाते हैं तो वही कथा हम आपको सुनाने जा रहे हैं द्रासल दोस्तों राजा हरिस्चंद हमारे बाबा कालू राम डॉम के हाथों इसी जगे पर विके थे उनकी पत्नी भी कालू राम डॉम के हां काम करने लगी थी जब राजा हरिस्चंद ने अपनी पत्नी तार और कहने लगे कि राजा तुम अपनी तफस्या में सफल हुए तुम अमर रहोगे और यह दुनिया तुम्हें सत्यवादी राजय हरिष्चंद के नाम से भी जानेगी भगवान विश्णू के पादू का निस्तान आज भी हरिष्चंद घाट पर हैं इसी इस्तान से चिता भस में होली की शुरुवात की जाती है वहीं हम आपको बता दे कि मरी करने का घाट में डॉम लॉकेस चौधी बताते हैं कि रंग भरी एका दसी के दिन सिभजी माता पारवती का गौना करा कर लाए थे इसके बाद उन्होंने कासी में अपने गणों के साथ रंग उलाल की होली खेली लेकिन वे समसान में बसने वाले भूत पिरेत पिसाच किन्नर और अन्यजीव जन्तु आदी के साथ होली नहीं खेल पाई थे इसलिए रंग भरी एका दसी के एक दिन बाद महादेव ने समसान में बसने वाले भूत पिसाचों के साथ भी होली खेली थी तवी यहां स नमसान होली खेली जाती है हरिश्चन्द घाट पर शिव जी का एक मंदिर है इसे मसान मंदिर कहा जाता है यहां सुवे से ही उत्सो का माहुल है शिव लिंग पर दूद दही सहद फल फूल माला धतूरा गांजा भस में चड़ाई जा रही है पाच पुजारी रुद्रावी स एक करा रहे हैं इसके बाद बाबा को दोती और मुकुट पहनाया जाता है साल में एक ही दिन बाबा का मसान मुकुट पहनते हैं इसके लिए एक रत सजाया गया है उस पर एक लड़के को सिव और एक लड़की को पारवती बना कर बिठाया जाता है फिर चिता के सामने उनक पर मुकुट, हाथ में तिर्सूल कटार, मोह पर काला रंग और लाल रंग की बाहर, लटकती जीव, मानो साक्षात, काली यहां पर उतराई हो, डीजे पर भक्ती गाने बज रहे हैं, भईयाम आपको बता दे कि ए जहाकी यहां से करीब 700 मीटर दूर अगोरा चार किना राम के आश्रम जाती है, फिर आश्रम से बाबा भोले नात की बरात निकलती है, बरात में भीड ऐसी की तिल रखने की भी जगे नहीं है, अगोरी और तांतिर्क तो इनमें सामिल है ही, आम लोग भी इसमें सामिल होने के लिए ललाए थे हैं, आज रंग भर एक दसी है, हजारों लोग अगोरियों को देखने के लिए आई हुए हैं, कोई बोल रहा है कि ऐसे ऐसे बाबा साल में एक बार ही दिखाई देते हैं, इसलिए इनका दर्सन करना सौभाग की बात होती है, मीडिया और यूटूबर्स का भी यहां हुजूम उमड़ा है, हर कोई ऐसे अधवुत को अपने कैमरे में कैद करना चाहता है, दो फ्यारवाद करीब दो बजे जहां की ओघर पीट आस्रम पहुंचती है, इसके बाद सभी ओ अगोरी बाबा और डॉम राजा उसी जगए पहुंचती हैं, जहां भगवान विश्नु राजा हरिस्चंद के सामने प्रकट हुए यहां एक मंच बना हुआ है, सभी मंच पर पहुंचते हैं, इसके बाद सिवलिंग पर चड़ाई गई चिता की भस में मंगाई जाती है, अगोरी बाबा एक दूसरे पर चिताओं की राख उडेलने लगते हैं, इसके बाद बाकी लोग भी एक दूसरे पर भस में लगाने लगते हैं, भई हम आपको बताते हैं कि अगोरा चार किना राम लालू राम डॉम के सिस्च थे, उन्होंने इसी हरिश्चंद घाट पर सिव जी की साधना की थी और सिद्धी हासिल की थी, इसी वज़े से सिव पारवती की पालिकी यहां लाई जाती है, यहां अगोरा लकणियां कंदे पर रखकर अगोरा फीठ ले जाता है, इनी चिता की लकणियों पर आश्रम में प्रसाद और लंगर बनता है, दूर दूर से लोग यहां अपनी अलग-अलग समस्याओं की निवारन के लिए आते हैं, हजार उस साल से चली आ रही यह परंपरा, आज भी का अब हैं, वहीं अब आपको बताते की पवन कहते हैं कि कासी में अगोरी गोपनीय तरीके से रहते हैं, बेसाधना के लिए कब समसान आते हैं और कब चले जाते हैं कोई नहीं जानता, बेहोली दिवाली की रात और रंग भरी एकदशी को खुले तोर पर आते हैं, इन तीन दिनों में यहां वो सब देखने को मिलता है, जिसे कमजोर दिल वाले आम इंसान नहीं देख सकते, जैसे कोई अगोरी गुडिया में सुई घौप रहा है, तो कोई मुर्दे का सिर काट कर उसके खून से साधना करता है, तो कोई मचली जला रहा है और कोई संकल पर वैसी सा अगोर का मतलब है कि जो घौर नहीं हो, यानि की कठिन नहीं हो, यह एक मार्ग है जिस पर अगोरी चलते हैं, इन्हें किसी भी चीज से तनिक भी घेर्णा नहीं होती, जैसे गंगा जिंदा मुर्दा और पूरी गंदगी को अपने अंदर समाहित कर लेती है, फिर भी पवित्र बनी रहती है, उसी तरह अगोरी भी अपने अंदर सारी गं कार के मासाहार होते हैं, जिनमें इन्सान का मास भी सामिल है, हाला कि सभी अगोरी इन्सान का मास नहीं खाते, अगोर मार्ग पर चलने वाले ग्रस्त हो सकते हैं, लेकिन अगोर साधक अविवाहित होते हैं, अगोरी बनने के लिए एक गुरू चुनना होता है, उस सिद्ध इच्छा लेने के बाद ब्यक्ती अगोरी बन जाता है, तो दोस्तो कैसी लगी आपको यह खबर और कैसा लगा आपको काशी का अधून न जा रहा है, जल्दी से जल्दी अमें कमेंट करके बताईए, और हमें कमेंट करके जै भोले, जै, जै भोले लिक कर भेजिए, दोस्तो जय हिंज भारत, जय हिंद की स्यना और जय सत्य सनातन धर्म की